चौकलेट का इतिहास और कोको पेल की फलियों से इसके निर्मान का पता प्राचीन माया और उससे भी पहले दक्षनी मेक्सिको के प्राचीन ओलमेक्स से लगाया जा सकता है चौकलेट शब्द से मीठी कैंडी बार और स्वादिश ट्रफल्स की छवी उभर सकती है लेकिन आज की मिठाया अतीत की चौकलेट से बहुत कम समानता रखती है अपने पूरे इतिहास में चौकलेट एक करवा पिथा, मीठ चौकलेट जल्द ही सार्वभमिक रूप से पसंद की जाने वाली वस्तू बन गई जो आज है चौकलेट का आविशकार किसने किया चौकलेट कोको के पेड़ों के फल से बनाई जाती है जो मध्य और दक्षन अमेरिका के मूल निवासी है फलों को फली कहा जाता है और प्रतेक फली में लगभग 40 कोको बीन्स होते है अधिकांश आधुनिक चौकलेट अत्यधिक परिश्कृत और बड़े पैमाने पर उत्पादित होती है हाला कि कुछ चौकलेट निर्माता अभी भी अपनी चौकलेट रचनाए हाथ से बनाते हैं और सामगरी को यथा संभव शुदह रखते हैं चौकलेट पीने के लिए उपलब्ध है लेकिन अक्सर इसका आनन खाद्य मिश्थान के रूप में या डैसट और बेक किये गए सामान में लिया जाता है जबकि आपका ओसत चौकलेट बार स्वस्त नहीं माना जाता है डाप चौकलेट ने हृदे स्वस्त एंटियोकसीडेंट से भर पूर उपचार के रूप में अपनी जगह बना ली है अगर आपको ये विडियो पसंद आए तो कृप्या लाइक कमेंट शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें